What is up guys, welcome to the channel. तो अगर हम यहाँ पे बात करें मार्केट की, very very quick market update मैं आप लोगों को देना चाहता था। जो हम लोग यहाँ पे लेवल्स देख रहे हैं bitcoin के, उसके बारे में अगेन सिमिलर चीज़ जो मैं पिछले काफ़ी दिनों से बोलता आ रहा हूँ, वही आपके साथ यहाँ शेयर करना चाहता था। तो हमें bitcoin जो है वो अभी थोड़ा रिजेक्शन लेता हुआ दिख रहा है। एक मिनट में चार्ट पे आता हूँ। Same goes for other alt coins as well. आप देख रहे हो यहाँ पे अब bitcoin छः परसेंट, ऑल्ट कॉइन जो है चौदह पंद्रह बीस परसेंट जो है निचोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, जो कि एक नॉर्मली bear market में आपको देखने को मिलेगा। ये एप कॉइन की मैं अगर डे की बात कर लूँ तो सेम चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो कि सब चीज़ें जो है यहाँ पे निचुड़ रही हैं। ये अभी मैंने वीकली खोला हुआ है कि डे में करूँगा तो ये लूना फालतू से यहाँ पे बहुत सारी जगह ले लेता है। To be honest it is very risky Luna की अगर बात करें, बट अपन अपने मुद्दे पे आते हैं, ठीक है, bitcoin की बात करते हैं और बात करते हैं फोर आवर में ये जो अपने को ट्वेंटी एम ए से रेजिस्टेंस जो देखने को मिल रही है, सिर्फ ट्वेंटी एम ए की बात नहीं है, ये हम ऑलरेडी एक रेजिस्टेंस वाले एरिया में आए हैं। तो हमने जो ये थर्टी थाउजेंड का सपोर्ट हमारा ब्रेक किया था और हम यहाँ नीचे गए थे, उसके बाद यहाँ पे ऊपर आने के बाद हमारे लिए ज़रूरी क्या था कि हम ये थर्टी थाउजेंड का जो रेजिस्टेंस बन जाता है, सपोर्ट था, सपोर्ट टूटा, उसको रेजिस्टेंस बना, वो यहाँ पे ब्रेक करें, हम यहाँ पे बाउंस लें, चाहे उसको रीटेस्ट करें। यहाँ पे बेसिकली रीटेस्ट करने के बाद चाहे हम चाहें तो उसको जो है यहाँ पे हम उसको रीटेस्ट करें, राइट। मैं लाइन थोड़ी सी मोटी अगर आप लोगों के लिए कर दूं, इनफैक्ट यहाँ पे हम इसको जो है रीटेस्ट करें इस चीज़ को, लिटरली यहाँ से रीटेस्ट किया, उसके बाद हमने ये एरिया को रीटेस्ट किया और ऑफ कोर्स इसको ब्रेक करें तो कोई यहाँ पे फ़ायदा है। बट यहाँ पे अभी हमें जो है बेसिकली आप इसको रीटेस्ट बोल लो या कुछ भी बोल लो, हम इस एरिया को ही क्रॉस नहीं कर पाए एंड ट्वेंटी एम ए के अंडर हम यहाँ पे आ गए हैं। पिछली लिटरली चार चार घंटे की कैंडल जो है, चैंडल्स कह रहा था, कैंडल्स जो है वो हमें ट्वेंटी एम ए के नीचे यहाँ पे देखने को मिली हैं। तो यहाँ पे हमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है देखना कि हम यहाँ पे जो अब सिचुएशन हमारी यहाँ पे देखनी है कि मार्केट का क्या सिचुएशन चल रहा है, उसके हिसाब से यहाँ पे हमें bitcoin की तरफ ध्यान रखना है। एंड मैं ट्रेडिंग सिग्नल्स नहीं दे रहा हूँ, उस चीज़ का प्लीज़ आप ध्यान रखें। बट यहाँ पे मीडियम टू लॉन्ग टर्म भी एंट्री अगर हम रेजिस्टेंस पे लेंगे तो फ़ायदा क्या, वहाँ से हम रिजेक्ट होकर पहले ही नीचे आ जाएंगे। मान लो आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म भी bitcoin लेना चाहते हो और आपने थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की रेंज में यहाँ पे ले लिया, जो कि यहाँ देखो यहाँ से ये रेजिस्टेंस एरिया स्टार्ट होता है। इसको मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ। मैंने कुछ आप नोटिस करोगे मैंने यहाँ पे थोड़े रेजिस्टेंस और सपोर्ट एरियाज को थोड़ा सा एडजस्ट किया है अभी, आ, क्योंकि यहाँ थोड़ा सा जो है मार्केट में बदलाव है, तो हल्का सा मैं यहाँ पे सिचुएशन जो है देख के देखो, ये यही फ़र्क है यहाँ पे कि ऐसा नहीं हो सकता कि हमने एक बार जो चीज़ बोल दी और एक एरिया जो बना लिया वो परमानेंट हो गए वहाँ पे, ठीक है। उनको थोड़ा थोड़ा एडजस्ट मार्केट के साथ करना होता है और खुद का व्यू पॉइंट, बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे तूने उस दिन ये बात बोली थी, आज तूने बदल दी बात, ये क्या तरीका हुआ। ऐसा नहीं है, मार्केट के साथ अगर हम बदलेंगे नहीं तो हम यहाँ पे प्रॉब्लम में आ जाएंगे, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, मान लो आपने थर्टी टू एंड हाफ पे की रेंज में आपने बोला चलो यहाँ पे खरीद लेते हैं, यहाँ ये रेजिस्टेंस है, यहाँ के बाद का नेक्स्ट सपोर्ट अपने पास ये बनता है, तो आप डायरेक्ट आठ परसेंट bitcoin में नीचे आ जाते हो, राइट। तो वो कोई अच्छी एंट्री नहीं हुई मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए भी। अच्छी एंट्री स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन्स पे ली जाती है। अब यहाँ से हम रिजेक्शन ले रहे हैं तो हमको पता है नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अपने पास कहाँ बनता है, अप्रॉक्सीमेटली जो है सत्ताईस हज़ार की रेंज में बनता है, जो हमारे लिए उस दिन भी एक सपोर्ट जोन बना रहा है। ये मैं लाइन खींच देता हूँ अप्रॉक्सीमेट आप लोगों के लिए। उसके बाद का ये जो हमारा चौबीस पच्चीस हज़ार वाला जो रेंज है वो अच्छा सपोर्ट जोन बना है। तो यहाँ पे एक आप लॉन्ग टर्म का सोच सकते हो, यहाँ पे डीसीए करने का सोच सकते हो, राइट। एंड मैं bitcoin और इथीरियम की बात कर रहा हूँ, बाकी तो बहुत रिस्की हो रहे हैं। हालांकि अगर वैसे देखा जाए तो यार लूना का भी मतलब कौन ही बता सकता था कि ये सब होगा, इतनी मैनिपुलेशन होगी, इतना बड़ा अटैक होगा, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें गारंटी से नहीं होती। bitcoin में भी है यार, मैं बोल रहा हूँ ये सपोर्ट जोन है या ये सपोर्ट है, टूटेगा नहीं, कोई गारंटी थोड़ी है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि ये टीए वगैरह जो है ये हमेशा मे बी मे बी सिचुएशंस होती हैं। तो अभी हमें क्या यहाँ पे देखना है वो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। क्रिप्टो मार्केट का फियर एंड ग्रीड इंडेक्स देखें तो नाइन पे चल रहा है गाइस। ये एक्चुअली बहुत अच्छा बाइंग सिग्नल रहा है पास्ट में। अगर आप लिटरली पास्ट के 20, 25, 30 साल, 50 साल उठा लो, मैं सिर्फ क्रिप्टो की बात नहीं कर रहा, मैं फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात कर रहा हूँ। जब मार्केट में ज़्यादा डर होता है, मतलब मार्केट से ज़्यादा लोग बाहर है, तब एंट्री होती है। पर यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है गाइस, मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन अच्छी नहीं है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, यूएस के जो, जो यूएस के फेड है वो फेड यहाँ पे मार्केट में पैसा और डाल नहीं रहा है, ठीक है, वो निकाल रहे हैं। तो जब तक इन्फ्लेशन थोड़ा सा बढ़ता नहीं है तब तक खतरे की घंटी यहाँ पे बनी हुई है। मैं थोड़ा सा ना ये इन्फ्लेशन क्या है, फेड क्या कर रहा है, उसको कैसे टैकल करना है, मैं एक थोड़ा सा वीडियो उसके लिए फेस कैम वाला वीडियो बनाऊंगा जो फोन से बना रहा हूँ ना आप लोगों के लिए आजकल, वैसा बना दूंगा। I will try, या तो मैं आज रात को या कल सुबह आपके लिए वो वाला वीडियो अपलोड कर दूं। अभी लेवल्स का देख लेते हैं। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अभी हम यहाँ पे रिजेक्शन ले रहे हैं एंड हमें ऑल्ट कॉइन्स भी जो है निचोड़ते हुए नजर आएंगे। Same goes for Ethereum guys. Ethereum को भी यहाँ पे वापस हमें हमारे जो रेंज हम यहाँ पे देखते आ रहे हैं वहीं से रिजेक्शन वापस देखने को मिल गया है। अभी ये कोई ऐसा तो है नहीं कि मैंने आज बनाया है ये एरिया, ये पहले का ही बना हुआ है, आप लोग पुराने वीडियोस देख सकते हो। इसको मैंने हिलाया नहीं है, ठीक है। bitcoin का मैंने हल्का सा एडजस्ट किया है, इसको मैंने एडजस्ट नहीं किया है। हमें अच्छा सपोर्ट मिला, हम वो एरिया से रिजेक्ट क्यों हुए, क्योंकि ये पास्ट में अच्छा सपोर्ट रहा है और पास्ट में अच्छा रेजिस्टेंस भी रहा है। अभी वहीं से हम रिजेक्ट हो रहे हैं और हमारा जो एम ए है ट्वेंटी एम ए वो हमें नीचे की तरफ दबा रहा है। अब हमारा सपोर्ट रेंज वापस जो है 1900 डॉलर के आसपास बन जाता है। और अगर मार्केट में हम वॉल्यूम देखें, लिटरली आप नीचे वॉल्यूम कैंडल अगर आप देख सकते हो तो आप यहाँ वॉल्यूम कैंडल देखो, ठीक है। वॉल्यूम कैंडल किधर है, ये देखो, ये वाला वॉल्यूम कैंडल देखो, क्या हालत है इसकी, एकदम फुस फुसका हो रखा है। Same goes for guys bitcoin, volume ही नहीं है मार्केट में। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे बड़े प्लेयर आउट हैं, रिटेल वाले थोड़े डरे हुए हैं, रिटेल वाले सब लूना में ही खेलना पसंद कर रहे हैं, राइट। रिटेल वालों को कोई bitcoin इथीरियम में इंटरेस्ट नहीं है। अब किसी को अगर bitcoin इथीरियम में इंटरेस्ट नहीं होगा तो bitcoin इथीरियम गिरेगा, गिरेगा तो ऑल्ट मार्केट गिरेगी, राइट। तो हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये मार्केट वॉलेटाइल हो सकती है। दूसरा चीज़ का क्या ध्यान रखना है गाइस, मैंने टेलीग्राम पे अपडेट डाला था कि यार मंडे को अगर यूएस की स्टॉक मार्केट्स हमें नेगेटिव देखने को मिली तो हम यहाँ पे प्रॉब्लम कर सकते हैं। अभी अगर हम बात करें यूएस की स्टॉक मार्केट्स का गाइस, तो लास्ट जो क्लोजिंग की हमारी बात थी, ठीक है, उसमें पॉजिटिव क्लोज हो रहा है, राइट। अगर हमें ये पॉजिटिविटी चलती दिखी तो बहुत अच्छी बात है, पर अगर मंडे को यूएस की मार्केट नेगेटिव खुलती है तो धड़ाम से हम यहाँ पे गिर सकते हैं। दूसरा हमें क्या टाइम देखना है, सवा नौ बजे सुबह इंडियन टाइम। इंडियन मार्केट्स का क्या होता है, हालांकि इंडियन मार्केट जो है वो क्रिप्टो मार्केट को उतना इन्फ्लुएंस नहीं करती है, यूएस की मार्केट ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है, बट हमें ध्यान ज़रूर रखना है क्योंकि उससे हमें ये पता चलेगा कि पूरी दुनिया का और जो जनरल मार्केट्स का क्या चल रहा है, ठीक है। एंड वो मार्केट जो है क्रिप्टो को भी यहाँ पे डिक्टेट करेंगी शॉर्ट टर्म में, जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है सेंटिमेंट का एनालिसिस लेने के लिए। और अगर वॉल्यूम कम है और मार्केट का सेंटिमेंट अच्छा नहीं है तो हमें नेगेटिव यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और देखो यहाँ पे भी आपको एक चीज़ समझनी है, चाहे इथीरियम की बात करें या बिटकॉइन की बात करें, यूजुअली अगर आप कभी भी देख लो तो मार्केट जो है ना वो कभी भी ऐसे नीचे नहीं जाती है। मार्केट हमेशा यहाँ पे आएगा, यहाँ से बाउंस लेगा, फिर मे बी ट्राई करेगा, फिर नीचे आएगा, फिर यहाँ पे थोड़ा सा बनेगा, फिर नीचे आ सकता है, राइट। अब मैं ये नहीं बोल रहा आएगा ही, मैं बोल रहा हूँ आ सकता है। अगर हम उस वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए रेडी हैं, अगर हम अगेन वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए रेडी हैं गाइस, तो अपने को क्या करना है, अपने को होप करना है बेस्ट, प्रिपेयर्ड रहना है वर्स्ट के लिए। इसलिए ऑल्ट कॉइन्स का एक्सपोजर लिमिटेड रखना है, जो मैं पोर्टफोलियो की बात कर रहा था। और बड़े डम्प्स हैं, अब ऑल्ट कॉइन्स का पोर्टफोलियो आप लिमिटेड कैसे रख सकते हो? देखो मेरे भी ऑल्ट कॉइन्स की बाइंग है, मैंने कुछ को बिटकॉइन में कन्वर्ट किया है, कुछ को मैं नहीं छोड़ना चाहता हूँ, स्टेकिंग पे लगे हुए हैं, तो उसके मैं उनका पोर्टफोलियो में एलोकेशन कैसे कम करूँ उनको बिना बेचे। जब बड़े डंप्स आ रहे हैं, ऐसे डंप्स, ये जो अभी ये लाइन आई थी अपनी बिटकॉइन जब यहाँ पहुंचा था, तो मैंने सिर्फ बिटकॉइन और इथीरियम की बाइंग की। उससे क्या हुआ, मेरे पोर्टफोलियो में बिटकॉइन और इथीरियम का परसेंटेज जो है बढ़ गया। मुझे क्या फ़ायदा हुआ, मेरा जो इथीरियम थर्टी परसेंट के आसपास आ रहा, thirty one thirty two percent की रेंज में आ रहा था मैक्स, वो अब थर्टी फोर परसेंट हो गया है। बिटकॉइन जो मेरे पास तीस परसेंट की रेंज में आ रहा था वो मेरे पास थर्टी टू परसेंट हो गया है। तो जब ऐसे बड़े डंप्स आएंगे, मैं सिर्फ बिटकॉइन इथीरियम में बाइंग करता हूँ, और जो है ऑल्ट कॉइन्स वो वैसे भी नहीं छुड़ रहे हैं, तो उनसे मैं, उनमें मुझे अभी कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है। मैं क्यों ऐड नहीं कर रहा हूँ पर्सनली, देखो ये सबका पोर्टफोलियो का तरीका अपना अपना होता है, मैं अभी क्यों ऐड नहीं कर रहा हूँ, बहुत सीधी सी बात है यार। यहाँ पे मुझे ऐसा मानना है कि यहाँ से अगर बिटकॉइन और गिरे तो मुझे ऑल्ट कॉइन्स में बहुत अच्छे प्राइस मिल सकते हैं, कौड़ी के भाव मुझे ऑल्ट कॉइन्स अभी भी मिल सकते हैं। अगर नहीं मिले कोई बात नहीं यार, मेरी बिटकॉइन और इथीरियम की बाइंग तो अच्छी हो गई और मैं एवरेज कर लूँगा, क्योंकि बहुत सारी ऑल्ट कॉइन्स की जो मेरी पोजीशंस हैं वो अभी भी, एंड पोजीशन का मतलब मेरी लॉन्ग टर्म होल्डिंग्स है, मैं ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूँ, तो मैं वहाँ पे बिट और जो मेरी ऑल्ट कॉइन्स की होल्डिंग्स हैं उसमें मैं नेगेटिव में हूँ, ठीक है, वो गिरेंगे मैं कभी ना कभी एवरेज कर लूँगा जब मेरे पास एक्स्ट्रा फंड्स होंगे, जब मेरी थोड़ी सेविंग्स अच्छी होगी, ठीक है। लोन नहीं लेना है, लेवरेज नहीं करना है, थोड़ा सा सेफ खेलना है। Bear market अगर मान लो अब ये एक साल यही सिनेरियो चलता रहा, आप मुझे बताओ एक साल भी छोड़ो तीन महीने अगर अपने को वॉल्यूम नहीं देखने को मिला तो क्या यहाँ पे ऐसा मानना बहुत ही अलग है कि बिटकॉइन हमें वापस चौबीस पच्चीस हज़ार की रेंज में नहीं दिख सकता? आप ही बताओ, बिल्कुल पॉसिबल है, है ना, क्योंकि बिना वॉल्यूम के चांस ही नहीं कि हम यहाँ पे 32 एंड हाफ वाला रेंज क्रॉस करें, फिर ऊपर जाएं हम 36 एंड हाफ से 37 वाला रेंज क्रॉस करें, जो हमारा 200 MA है 4 आवर के चार्ट में, उसको ब्रेक करें। इतना रेजिस्टेंस कैसे टूटेगा बिना वॉल्यूम के? अगर मैं आपको यहाँ पे और bitcoin की बात करें तो हम डे और वीकली कैंडल्स की बात करें, राइट। ये वीकली कैंडल में एक दिन अभी बाकी है, तो बेस्ट केस सिनेरियो क्या है कि हम वीकली कैंडल जो है वो कम से कम 30,000 के ऊपर तो क्लोज करें यार। अगर हमारी ये वीकली कैंडल 30,000 के नीचे क्लोज होती है तो थोड़ा सा नेगेटिव सिग्नल आप उसको मान सकते हो, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपनी 6 वीकली कैंडल्स हो गई हैं, नेक्स्ट एक दिन 11 घंटे में वीकली कैंडल हमारी क्लोज होनी है। नोबडी वांट्स की वीकली कैंडल नीचे क्लोज हो। अब आप यहाँ देखो अपना 22,000 की रेंज में 200 वीकली एसएमए बनता है, जो पास्ट में bear market सपोर्ट बना रहा है। वो एक बार ऑफकोर्स 2020 के मार्केट में हम उसके नीचे गए थे, ठीक है, बट यूजुअली वो हमारे लिए सपोर्ट बना रहा है, हम उस पर भी नहीं आए हैं। तो हिस्टोरिकली भी अगर देखें तो हो सकता है यहाँ पे और डाउनसाइड बाकी है, तो मैं वो डाउनसाइड के लिए रेडी रह रहा हूँ। मैं ना डरा रहा हूँ ना आपका प्रॉफिट खाना चाहता हूँ, ठीक है। कुछ लोग ये बोल रहे हैं आपको चाहिए नहीं हम प्रॉफिट बनाएं, नहीं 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 नहीं, मैं चाहता हूँ आप पैसा ना खो यार। ये मार्केट में पैसा खोना बहुत आसान है Bear market में, तो इस चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना मैं चाहता हूँ। तो बेटर है सेफ खेलें, ठीक है। अब सेफ खेलने का ये है कि आप बड़े जो ऐसे डंप्स आते हैं और सपोर्ट जोन जब हम पहुंचेंगे, उन सपोर्ट जोन्स में आप फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन्स का डीसीए कर सकते हो। पूरा पैसा एक बार में नहीं लगा देना है। डीसीए, bitcoin थोड़ा सा ले लिया, थोड़ा सा इथीरियम ले लिया, सौ डॉलर सौ डॉलर कर लिया, अगर आप हज़ार डॉलर लगाना चाहते हो, थोड़ा सा कोई आप, आपको जो भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग ऑल्ट कॉइन लगता है, ठीक है, क्योंकि ये तो गारंटी से कुछ पता नहीं है क्या बचेगा क्या नहीं बचेगा, आपने लूना के केस में देख ही लिया है। पर जिनमें थोड़ा सा डर है, जो बिल्कुल माइक्रो ऑल्ट कॉइन्स हैं, वो तो पता ही है कि उनमें से बहुत सारे गायब हो जाने हैं, तो थोड़ा सा आप सेफ खेलोगे तो शायद बेटर रहेगा। दूसरा, तीसरी बात, हम देख रहे हैं bitcoin डोमिनेंस को, ठीक है। डोमिनेंस की अगर मैं फोर आवर चार्ट में आपको बात करूं, देखो डोमिनेंस हम यहाँ पे अभी 44% के आसपास आके अटक गए और हमने यहाँ पे एक सपोर्ट बना लिया, ठीक है। डोमिनेंस का मैं आपको एक अप्रॉक्सीमेट सपोर्ट एरिया यहाँ पे एक दे देता हूँ एंड ऑटोमेटिकली नोटिस करो, यहाँ मैंने सपोर्ट बनाया ना, ये देखो पास्ट में ये रेजिस्टेंस रहा है, तो मेरे को पीछे पास्ट देखने की भी जरूरत नहीं पड़ी, मेरे को पता लगा यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है, लाइन खींची, जूम आउट किया, ओ ये तो रेजिस्टेंस भी बना रहा है। अब मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ यहाँ पे हल्का सा पास्ट के हिसाब से, ठीक है, क्योंकि मैं देखो विक्स लेने हैं, विक का टॉप लेना है या कैंडल का टॉप लेना है वो आपके ऊपर है। मैं अप्रॉक्सीमेट वैसे भी रेंज लेता हूँ, मैं एक प्राइस कभी भी नहीं लेता, एक सिंगल प्राइस वो टीए में कभी नहीं लेना है आपको, याद रखना प्लीज़, क्योंकि कभी भी मार्केट जो है एक प्राइस के हिसाब से नहीं चलती, रेंज के हिसाब से चलती है। अभी हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, हमने यहाँ से अब ये बाउंस लिया है और यहाँ डोमिनेंस में 44.8 अभी भी रेजिस्टेंस बन रहा है। ऑप्टिमली अपने को जब बुल रन का अगर स्टार्ट देखना है तो 50% के ऊपर का हमारा डोमिनेंस यहाँ पे क्लोज होना चाहिए bitcoin का। एंड आप दिमाग में एक चीज़ अगर सोचो अपने कि 50 परसेंट के ऊपर का अगर bitcoin का डोमिनेंस हुआ, मतलब ऑल्ट कॉइन्स के पास तो कुछ बचेगा ही नहीं। मान लो क्रिप्टो मार्केट गिर गई है, वन ट्रिलियन डॉलर्स पे आ गई है, उसमें से 500 बिलियन का तो सिर्फ bitcoin ही है, बाकी 500 बिलियन के सारे ऑल्ट कॉइन आएंगे, जबकि 300 बिलियन का तो सिर्फ इथीरियम होता था। तो सोचो इथीरियम भी कितना यहाँ पे नीचे जाने का चांस बनता है। और अगर मैं नीचे मतलब एकदम नेगेटिव सिनेरियो की बात करना चाहूँ तो फिर अपने पास मतलब हज़ार डॉलर का रेंज भी है इथीरियम का, ठीक है। तो वो सारी चीज़ों के लिए अपने को तैयार रहना है। Bear market में कुछ भी हो सकता है। एंड आप मुझे बताओ, आप इतने डिप खरीदते रहोगे, ऑल्ट कॉइन्स में पैसा डालते रहोगे, और फिर bitcoin जो है नीचे आ गया बीस हज़ार डॉलर पे और इथीरियम हज़ार डॉलर पे आ गया। अब बताओ इथीरियम की अपसाइड कितनी हुई? पाँच हज़ार तो इथीरियम जाके आया है, पाँच गुना तो इथीरियम ही दे सकता है। एंड इथीरियम के केस में मैं ये बोल सकता हूँ कि ऑल टाइम हाई को हम एक एंकर मान सकते हैं। ऑल्ट कॉइन्स में मैं ऐसा नहीं बोलूंगा यार ये इतना गया था तो जा ही सकता है। Bitcoin इथीरियम के केस में हम ऐसा थोड़ा सा मान के चल सकते हैं कि यार इन्होंने ऑल टाइम हाई टच किया है, कभी ना कभी तो ये ऑल टाइम हाई वापस टच करेंगे, क्योंकि फंडामेंटली बहुत ही साउंड कॉइन्स हैं, ठीक है। तो बाकी ऑल्ट कॉइन्स में मैं ऐसे एग्जाम्पल्स नहीं देता क्योंकि ये थोड़ा सा नूब एग्जाम्पल हो जाता है कि यार ये इतना ऑल टाइम हाई गया था और ये वापस उतना जा सकता है, ऐसा नहीं होता। तो आप सोचो आपने बहुत सारे डीसीए कर लिए, बहुत सारे डिप खरीद लिए, इथीरियम आ गया हज़ार डॉलर पे, आपको पैसा ही नहीं बचा। यहाँ पे दो चीज़ें काम आती हैं, मैनेज करना अपने पैसे को, पैसा ना खोना Bear market में, दूसरा इनकम पे फोकस करना। इनकम के लिए अपना चैनल है फाइनेंशियल फंडा, वो यूट्यूब चैनल आप चेकआउट करो, इनकम से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं, यूट्यूब चैनल कैसे स्टार्ट किया जाए बिना फेस के वगैरह वगैरह, इनकम के लिए और क्या स्किल सीखी जाए वो सब मैंने वो चैनल पे शेयर कर रखा है, तो वो भी आप चेकआउट करो, और भी वीडियोस मैं बनाऊंगा। तो Bear market में बहुत फायदा हो जाता है कि इनकम अच्छा हो, सेविंग अच्छी हो और अपन सिलेक्ट करके डिप खरीदें, ठीक है। बुल मार्केट में मैं आपको बहुत ओपनली बोलता हूँ buy the dip, buy the dip. अभी नहीं बोल सकते ऐसा कि हर डिप को खरीदना जरूरी है। अभी वाला डिप देख लो, अब तो अभी आधे बीच में अटके हुए हैं, ठीक है। अठारह सौ उन्नीस सौ की रेंज के बिना मुझे नहीं लगता डिप खरीदने का फायदा है। यहाँ पे सेम हम थर्टी थाउजेंड से रिजेक्ट हो रहे हैं, मैं बिना I I think I will wait for twenty seven twenty eight thousand again. कोई बात नहीं, नहीं आया तो चलेगा, वेट कर लेते हैं यार। मार्केट वैसे भी बहुत ठंडी पड़ी है, यहाँ आने का चांस ज़्यादा है, नीचे आने का चांस ज़्यादा है ऊपर जाने से बाय the way. तो ये चीज़ों का थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करना है और अपने हिसाब से प्लान बनाना है कि आपके लिए सेफ स्ट्रैटेजी कौन सी है। सेफ हो जाओ तो पैसा बच जाएगा, Bear market हम नेविगेट कर जाएंगे, Bear market के बाहर अपन निकलेंगे जिंदा मस्त एकदम, हमारे पोर्टफोलियो जो है खत्म नहीं हुए होंगे, एकदम जिंदा और एकदम जो है चाय वाय पी के हमारे पोर्टफोलियो जो है तैयार निकलेंगे Bear market से बाहर बुल मार्केट के लिए पैसा बनाने के लिए। तो that should be the aim in my opinion guys. And again ये मेरा ओपिनियन है, ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि सबका पोर्टफोलियो, सबका रिस्क सहने का शक्ति अलग होता है, सबका इनकम अलग होता है। तो not necessarily कि शिवम भाई अगर ऑल्ट कॉइन में पैसा लगा रहा है तो आपको भी लगाना है, शिवम भाई अगर ये कर रहा है तो वही करना है। तो आपको आपके लिए सोचना है कि आपकी पाचन शक्ति कितनी है रिस्क सहने के लिए और आपकी इनकम पावर कितनी है।
मैं ट्राई करता हूँ कि मैं इनकम ज़्यादा बनाऊँ, ठीक है। मैं जॉब छोड़ भी सकता था यूट्यूब यूट्यूब के बाद, मैं जॉब नहीं छोड़ रहा हूँ। पहली बात तो मेरी जॉब मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, मुझे काम बहुत पसंद है जो मुझे करने मिलता है। मैं वेब थ्री के स्पेस में हूँ यार, टीम मार्केटिंग की टीम लीड करनी है, पार्टनरशिप्स लीड करना है, इतने अच्छे अच्छे लोगों से मिलना है। मंडे को वजीर एक्स एन एफ टी के को फाउंडर के साथ मैं सेशन एक मॉडरेट कर रहा हूँ, मेरी जॉब का पार्ट है वो यार, तो वो एक बहुत अच्छी बात है, प्लस इनकम है, राइट। तो I don't have to use my income from YouTube to run my house, rent, right. शादी हो रखी है तो घर का खर्चा वर्चा तो होता ही है, तो वो सब चीज़ें मुझे फिर फ़ायदा हो जाता है कि मेरी जॉब कैन टेक केयर। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है गाइस कि हम करियर और जॉब पे बहुत ज़्यादा ध्यान दें और उसमें से जो हम सेव करते हैं वो इन्वेस्ट करें। अब मेरा जो यूट्यूब का इनकम आता है, यहाँ पे एड रेवेन्यू वगैरह आ जाता है बीस पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ अप्रॉक्सीमेटली, उसमें खर्चा तो ज़्यादा नहीं, उसमें मेरा इन्वेस्टिंग का काम मेरा ज़रूर हो जाता है यहाँ पे। वो चीज़ का हम यहाँ पे थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है कि हम इनकम पे फोकस कर रहे हैं और इन्वेस्टिंग हमारी सेविंग्स से यहाँ पे कर रहे हैं। सेविंग्स, इनकम, इन्वेस्टिंग, बात खत्म। Bear market अपन साथ में निकालेंगे और मस्त निकालेंगे। बिल्कुल आप यहाँ पे चिंता मत करो, अगर आपका पोर्टफोलियो डाउन है तो हम अगर सही से अगर आप उसको नेविगेट कर लेंगे ना बिना डरे तो फ़ायदा है। इमोशन में आके डिसीजन ले लेंगे तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ना अटक सकते हैं। इमोशन में कभी भी अच्छे डिसीजन मार्केट में जो नहीं ले पाते हैं, डर में या बहुत ही खुशी में गलत डिसीजन लिए जाते हैं, बहुत ही प्यार में आ गए, एक कॉइन ने मेरे को फाइव एक्स दिया है अब मैं उसी कॉइन में पूरी ज़िंदगी भर रहूँगा, ये गलत, थोड़ा सा गलत हो जाता है, एटलीस्ट मेरे ओपिनियन में मेरा ऐसा मानना है। बाकी सबका अपना अपना है गाइस। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला हो, थोड़े लास्ट में प्रवचन हो गए, थोड़ा सह लो यार, अगर वो भी अच्छे लगे हो तो लाइक बटन जरूर दबा देना, नहीं अच्छे लगे तो डिसलाइक दबा दो यार, वो भी मुझे पता लग जाएगा। बाकी सब्सक्राइब अगर आप नहीं किए हैं चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें गाइस, ऐसे वीडियोस बहुत सारे आप लोगों के लिए ला रहा हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care guys.